Now we will count to twelve and we will all keep still. तो चलो अब हम बारह तक गिनेंगे और हम सब लोग रुक जाएँगे। इस पूरी की पूरी पृथ्वी की सतह पर एक बार के लिए ही सही, चलो कुछ न बोलें, कुछ भी न करें, बस चुप हो जाएँ। एक सेकंड के लिए ही सही, लेकिन रुक जाएँ। ना अपने हाथ हिलाएँ, ना कोई काम करें, ना ही किसी से लड़ें, बस रुक जाएँ। वो लम्हा भी कितना खूबसूरत होगा ना, जब कोई भीड़ भाड़ नहीं होगी, जब मशीनों और गाड़ियों की आवाज़ें आने बंद हो जाएँगी और हम सब लोग रुक जाएँगे, जब हम सब एक धागे में बन जाएँगे, जब हम सब एक हो जाएँगे। तो यार चलो एक बार के लिए रुक जाते हैं, एक सेकंड के लिए ही सही, पर रुक जाते हैं। सोचो, जब हम सब रुक जाएँगे तो कोई फिशरमैन पानी में तैरती उन मछलियों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा और वो चंद लम्हों के लिए और जी सकेंगी। और वो जो समंदर से नमक इकट्ठा कर रहा है वो भी रुक जाए। जब वो रुकेगा तब उसे एहसास होगा कि उसने अपनी ग्रीड, अपने लालच के कारण खुद अपने हाथों को कितना नुकसान पहुँचा लिया है। और वो लोग जो प्रकृति का गला घोट रहे हैं, वो लोग जो मिसाइल्स और पॉइजनस गैसेस से इंसानियत का कत्ल कर रहे हैं, वो भी रुक जाएँ। जब तुम रुकोगे तब तुम्हें समझ आएगा कि तुम लोग ऐसी जंग लड़ रहे हो जिसे अगर तुम जीत भी जाओ तो वो जीत सेलिब्रेट करने के लिए तुम्हारे साथ कोई भी नहीं होगा। जब तुम पेड़ की ठंडी छांव में सुकून से बैठोगे और इंट्रोस्पेक्ट करोगे तो शायद तुम्हें ये भी समझ आए कि अल्टीमेटली हम सब भाई ही तो हैं। तो शायद तुम सबको एक साथ लेकर चलोगे और ये नफ़रत, गुस्से और खून में रंगे कपड़े उतार दोगे और अमन का बेदाग लिबास पहनकर एक नई शुरुआत कर सकोगे। लेकिन ये सब तभी पॉसिबल होगा जब तुम रुकोगे, जब तुम ठहरोगे। तो यार रुक जाओ ना, मत करो ना युद्ध। एक सेकंड के लिए ही सही, सोचो ना इस बारे में। हर पल भागूं, पल पल तड़पूं, किससे पूछूँ जाकर, कहीं भी मुझे खुशी ना मिली, अब मैं जाऊँ कहाँ पर। तो रब ने कहा कि सुकून की हवाएँ, प्यार की धाराएँ, खुशियों का पूरा समंदर, सब मिल जाएगा, दो पल बैठ और ज़रा झाँक तो खुद के अंदर। मैं क्या कह रहा हूँ इससे तुम कंफ्यूज मत होना, कहीं तुम मेरे रुकने का मतलब कुछ भी ना करना समझो। लाइफ क्या है भाई? एग्जैक्टली लाइफ वही है जो तुम मानते आए हो, जो तुम जानते आए हो। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि लाइफ को रोक दो, मैं तो बस इतना कह रहा हूँ कि कुछ देर के लिए ठहर जाओ, कुछ देर के लिए कुछ ना करो। अगर तुम सिंगल माइंडेड होकर लाइफ को सिर्फ भगाते रहोगे, टेम्परेरी हैप्पीनेस और डोपामिन रश के पीछे भागते रहोगे, तो क्या फ़ायदा होगा यार इस ज़िंदगी का? कुछ भी नहीं होगा ना। तो यार एक बार के लिए इस रैट रेस से अलग हो जाओ, एक बार के लिए रुक जाओ।
और इससे क्या होगा? जब आप रुक जाओगे ना तो शायद वो चुप्पी, वो शांति आपकी उदासी को दूर कर दे। आप सोच सको अपने बारे में, आप जान सको अपने बारे में। और ये चीज़ तुम पृथ्वी से ही सीख लो ना। जब सारे पेड़ सूख जाते हैं, सारे फूल मुरझा जाते हैं, जब ऐसा लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया है, तब भी उसमें जीवन होता है। और कुछ टाइम के बाद शाखों पर नए पत्ते आने लगते हैं, नई कलियां जन्म लेती हैं। And everything starts looking alive again. तो यार पृथ्वी से ही सीख लो ना, रुक जाओ, सब्र करो, कुछ देर के लिए ही सही, लेकिन रुक जाओ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो चलिए मैं बारह तक गिनूंगा और चला जाऊंगा और आप सब चुप हो जाना।